हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel All IDeas में। IBPS clerk के थ्रू ग्यारहवीं जो Vacancy वो रीओपन कर दी गई है 5920 पोस्ट के लिए। जो ये जून जुलाई में पहले चली हुई थी, दो तीन दिन तक इसमें अप्लाई हुई थी, लेकिन फिर उसके बाद इसको पोस्टपोन कर दिया गया था, तो फिर से ये रीओपन हो चुकी है। आज शॉर्ट नोटिस न्यूज़पेपर में दिया गया था, तो आज मैं बताऊंगी कि इसमें कब से कब तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नोटिस पे जाने से पहले सबसे मैं रिक्वेस्ट यही करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिएगा, ताकि video के जितने भी न्यू न्यू नोटिफिकेशन होंगे वो सबसे पहले आप तक पहुंच सकेंगे। तो नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं common recruitment process for recruitment of clerk in participating bank CRP clerk eleventh. ये एलेवेंथ की Vacancy निकाली गई है जो 2022 से 23 के लिए है। सात दस दो हज़ार इक्कीस से इसमें ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगी। सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ी जो है सात दस दो हज़ार इक्कीस से सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। Download of call letter pre exam training नवंबर 2021 में होगी। Conduct of pre exam training नवंबर 2021 में। And download of call letter for online examination, pre का जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन का कॉल लेटर होगा वो नवंबर या दिसंबर 2021 में होगी और एग्ज़ाम जो इसमें होगी आपकी दिसंबर 2021 में, और रिज़ल्ट आपका इसमें आ जाएगा दिसंबर 2021 में या जनवरी 2022 तक रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। And download of call letter और ऑनलाइन एग्ज़ाम मेन का जो कॉल लेटर होगा वो दिसंबर 2021 से जनवरी 2020 में आ जाएगी आपकी। एंड ऑनलाइन एग्जामिनेशन मेन जो होगी आपकी जनवरी या फरवरी 2022 में मेन एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। प्रोविजनल अलॉटमेंट अप्रैल 2022 तक कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं in case it is possible and safe to hold PT, candidate are advise to regularly keep in touch with the authorised IBPS website. आप हमेशा इस पे चेक करते रहिएगा इस वेबसाइट पे W W W dot I B P S dot in पे। आप देख सकते हैं the candidate who have already registered successfully for this process during July 12 या 14 2021 need not apply again. Their earlier application will be considered for further process. तो जो कैंडिडेट ऑलरेडी इसमें रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं जून जुलाई में, जो पहले वाली जो प्रोसेस होगी वही इसमें चलेगी, बट न्यू कैंडिडेट जो भी अप्लाई करना चाहते हैं इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं एज लिमिट की बात करूँ तो मिनिमम एज इसमें 20 ईयर है एंड मैक्सिमम 28 ईयर तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एंड एप्लीकेशन फ़ी जो है जनरल ओबीसी के लिए आठ सौ पचास रुपये रखा गया है, S C S T P W D candidate के लिए वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ रखा गया है और एप्लीकेशन फ़ी जो आप पेमेंट कीजिएगा वो आप ऑनलाइन कर सकते हैं।
अब मैं प्री एग्ज़ाम के syllabus की बात करूँ तो इंग्लिश लैंग्वेज में क्वेश्चन तीस होंगे, मार्क्स जो है तीस होंगे और ड्यूरेशन समय आपको बीस मिनट का मिलेगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपको जो है थर्टी फाइव क्वेश्चन होंगे, थर्टी फाइव मार्क्स के ट्वेंटी मिनट आपको समय मिलेंगे। रीजनिंग में thirty five question thirty five marks के ट्वेंटी मिनट्स मिलेंगे, तो total hundred question hundred marks के होंगे, जिसमें आपको एक घंटे का समय मिलेगा। मेंस एग्ज़ाम के syllabus की बात करें तो जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस जो है क्वेश्चन, इसमें पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मार्क्स जो है पचास होंगे और ड्यूरेशन पैंतीस मिनट का आपको समय मिलता है। जनरल इंग्लिश में चालीस क्वेश्चन होंगे, चालीस मार्क्स के, इसमें भी आपको समय पैंतीस मिनट का मिलता है। और रीजनिंग कंप्यूटर एप्टीट्यूड में भी आप देख सकते हैं पचास क्वेश्चन साठ मार्क्स के होंगे, जिसमें आपको समय पैंतालीस मिनट का मिलेगा। एंड मैथ की बात करें तो मैथ में पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के पैंतालीस मिनट समय मिलता है। तो टोटल एक सौ नब्बे क्वेश्चन होंगे जो दो सौ मार्क्स के होंगे, एक सौ साठ मिनट का आपको समय मिलेगा। तो गाइज़ ये रहे कुछ शॉर्ट नोटिस जो अभी न्यूज़पेपर में दिया गया है, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं आज आपको बताई हूँ कि इसमें क्या-क्या है, कब कब आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। नोटिस भी जारी हो जाएगी आज इवनिंग तक, नहीं तो कल तक नोटिस इसमें जारी हो जाएगी। और उम्मीद है कि आपके जितने भी डाउट्स होंगे सब क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी दिक्कतें रह जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं सभी का जवाब एक एक करके दूंगी। तो आज के video में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।